नमस्कार दोस्तों, op-amp लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम triangular wave generators in detail study करेंगे। तो नाम से ही पता लगता है कि ये एक ऐसा Circuit है जिसमें Triangular Wave आउटपुट पे अवेलेबल होती है। Triangular Wave कुछ इस टाइप की आपको दिखेंगी ट्रायंगल्स की शेप में, और इस Circuit में बेसिकली आपके दो सर्किट्स इनबिल्ट होते हैं। पहला है आपका स्कीमेट ट्रिगर, यानी अगर आप Triangular Wave जनरेट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको स्कीमेट ट्रिगर चाहिए और इसी के साथ आपको इंटीग्रेटर चाहिए। तो स्कीमेट ट्रिगर क्या होता है? स्कीमेट ट्रिगर एक ऐसा Circuit होता है जिसमें इनपुट जो मर्जी दो, आउटपुट हमेशा आपको square Wave मिले। ये दोस्तों आपको square Wave है। यहाँ पे जो हाई लेवल है इसका जो मैग्नीट्यूड है वो आपका पॉजिटिव वी सेट मिलेगा और जो नेगेटिव है वो आपको माइनस वी सेट मिलेगा। अब बात करते हैं इंटीग्रेटर की। इंटीग्रेटर में आप इनपुट अप्लाई करते हो, फिर आपको आउटपुट मिलती है। आउटपुट क्या होती है? इनपुट का इंटीग्रेशन, और उसका एक्सप्रेशन क्या रहता है in terms of op amp integrator मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ इसी लेक्चर सीरीज में। यहाँ इनपुट वोल्टेज अप्लाई करेंगे, ये आर है, ये आपका कैपेसिटर है और यहाँ आपकी आउटपुट है। नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल आपका ग्राउंड है। जब हमने इसका पूरा डेरिवेशन किया था तो आउटपुट वोल्टेज का एक्सप्रेशन था minus one upon R C integration जितने टाइम के लिए input voltage with respect to D T, ये आपका एक्सप्रेशन है। इसी के साथ दोस्तों आपको कुछ बेसिक्स बताना चाहता हूँ। मान लीजिए ये आपका पूरा का पूरा इंटीग्रेटर है, ये पूरा बॉक्स। अगर आप इसमें इम्पल्स सिग्नल अप्लाई करते हो तो दोस्तों इम्पल्स सिग्नल अप्लाई करने से आउटपुट आपको स्टेप सिग्नल मिलते हैं, ठीक है। और अगर आप स्टेप सिग्नल अप्लाई करते हो, यानी यूनिट स्टेप या कुछ के टाइम कॉन्स्टेंट्स के साथ स्टेप इनपुट अप्लाई करते हो, तो उसके हिसाब से अब आपको आउटपुट पे रैंप इन रैंप सिग्नल मिल जाते हैं। लेकिन अगर आप इनपुट पे रैंप अप्लाई करते हो तो उसके कोरस्पॉन्डिंग इंटीग्रेटर Circuit आउटपुट पे आपको पैराबोलिक आउटपुट देता है। इन चीज़ों का हमेशा आप ध्यान रखना। और ये जो नेगेटिव साइन है इसका मतलब क्या है? अगर इसका मतलब ये होगा कि जो आपका सिग्नल है वो अगर मान लीजिए स्टेप सिग्नल है, ठीक है, स्टेप सिग्नल में पॉजिटिव वोल्टेज है आपकी, तो रैंप जो होगी वो डेफिनेटली आपकी डाउनवर्ड डायरेक्शंस में होगी, यानी उसका स्लोप आपका नीचे की दिखाई नीचे की तरफ दिखाई देगा। एक स्टैंडर्ड रैंप आपका कैसे बनता है? स्टैंडर्ड रैंप दोस्तों आपका ऐसे बनता है, लेकिन इंटीग्रेटर Circuit से स्टेप सिग्नल पास होगा तो उसका जो रैंप है वो आपका डाउनवर्ड डायरेक्शंस में चला जाएगा। तो ये है आपका इंटीग्रेटर। अब हम क्या करेंगे, इंटीग्रेटर में अगर मैं इनपुट square Wave अप्लाई करूं तो डेफिनेटली आउटपुट मेरी ट्रायंगुलर बन जाएगी। क्यों? क्योंकि जहां भी आपका पॉजिटिव पार्ट है वो आपका क्या होगा, पॉजिटिव स्टेप सिग्नल, और उसके कोरस्पॉन्डिंग आपको क्या मिलेगा, नेगेटिव, यानी आपकी जो, अ, ट्रायंगल्स है वो आपकी डाउनवर्ड डायरेक्शंस में होगी। और अगर आपको ये नेगेटिव पोर्शन मिलेगा इंटीग्रेटर को तो इसके कोरस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या मिलेगी, आउटपुट अब आपकी राइजिंग पल्स होगी, राइजिंग इस टाइप से। फिर ये पॉजिटिव है तो फिर आपको नेगेटिव दिखाई देगा, और फिर ये नेगेटिव है तो फिर आपको पॉजिटिव दिखाई देगा। तो कॉन्सेप्ट यही कहता है कि भाई आप स्केमेट ट्रिगर यूज़ करो जिसकी वजह से square वेव्स बनेंगी, उन square वेव्स को आप इंटीग्रेटर सर्किट्स में डाल दो जिनसे आप क्या होगा, आउटपुट आपकी Triangular Wave बन जाएंगी। तो इसीलिए इन दो सर्किट्स की हेल्प से हम Triangular Wave Generator बना लेते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये जो पोर्शन है आपका, ये पोर्शन है आपका स्कीमेट ट्रिगर, और ये जो पोर्शन है ये है आपका इंटीग्रेटर। अब इसकी Working को एक्सप्लेन करते हैं। Working एक्सप्लेन कैसे करें? जो स्कीमेट ट्रिगर है इसकी आउटपुट किस पे डिपेंड करेगी? इन्वर्टिंग टर्मिनल तो ग्राउंड है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल का पोटेंशियल आपको निकालना पड़ेगा। Let us से ये टर्मिनल आपका वी एक्स है, ये कैसे निकलेगा? यहाँ पे आप नोडल एनालिसिस अप्लाई कर सकते हो। वो क्या होगा? नोडल एनालिसिस ये कहती है कि जिस भी नोड पे नोडल एनालिसिस लगाओगे उस नोड का पोटेंशियल सबसे ज़्यादा पोटेंशियल अज्यूम करो, यानी यहाँ से करंट हमेशा बाहर जाएगा। दो ही रास्ते हैं करंट बाहर जाने के, एक आर टू के थ्रू, एक आर थ्री के थ्रू। इसके अंदर करंट बेटे कभी जाता नहीं क्योंकि Op-Amp का इंटरनल रेजिस्टेंस इनफाइनाइट मानते हैं, जिसकी वजह से अंदर करंट नहीं जाएगा। तो ये कितना होगा, वी एक्स, यहाँ जो करंट होगा V X minus V naught divided by R two, V X minus V naught divided by R two. Overall जो आउटपुट सिग्नल है वे वी नॉट है, स्कीमेट ट्रिगर का आउटपुट है वो वी जीरो वन है, ठीक है। दूसरा करंट क्या होगा, V X minus V zero one divide by R three, V X minus V zero one divided by R three. Sum of all the currents at any node that must be equal to zero. तो इसका मतलब दोस्तों वी नॉट और वी जीरो वन एक्सप्रेशंस को आप दूसरी साइड ले जाइए, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ आपको बचेगा V X one upon R two common ले लिया और यहाँ से वन अपॉन आर थ्री, और ये चीज़ें वहाँ चली जाएंगी, like V naught divide by R two plus V zero one divided by R three, ये आ गया आपका। अब इसको सोल्व कर लीजिए वी एक्स को, कितना होगा ये, ऊपर बचेगा R three plus R two, मैंने एल सी एम ले लिया है, that is R two into R three.
और इसको ले लीजिए आप, कितना होगा, R three V zero one plus R two, ये सॉरी आर थ्री वी जीरो है सिर्फ, यानी ओवरऑल आउटपुट वी नॉट, और R two into V zero one divided by R two into R three. R two into R three, R two into R three, ये आपका कैंसिल आउट होगा। अब आपके वी एक्स का एक्सप्रेशन आ चुका है, वो कितना होगा दोस्तों, R three overall output plus R two V zero one divided by R three plus R two. ये आपका इस पॉइंट पे जो वोल्टेज है उसका एक्सप्रेशन आप निकाल चुके हो, ठीक है। अब देखो, इफ वी एक्स अगर जीरो से बड़ा हो यहाँ पे तो डेफिनेटली कुछ पॉजिटिव वैल्यू होगी, तो वी पॉजिटिव पोटेंशियल ज़्यादा है, वी नेगेटिव पोटेंशियल कम है, तो differential voltage overall positive voltage होगी। क्यों, ये देख लीजिए, इनके बीच में क्या होगा, एक डिफरेंशियल वोल्टेज होगी, और डिफरेंशियल वोल्टेज पॉजिटिव है तो आउटपुट क्या होगा, पॉजिटिव वी सैचुरेटेड, यानी इसके लिए आप वी जीरो वन क्या होगा हमेशा पॉजिटिव वी सैचुरेटेड। और अगर दोस्तों जो वी एक्स है ये आपका जीरो से कम हो जाए, जीरो से कम होगा तो नेगेटिव नंबर होगा, तो इसका मतलब यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज होगी और नेगेटिव टर्मिनल जो है वहाँ आपकी जीरो वोल्ट होगी। जीरो आपका नेगेटिव वोल्टेज से बड़ा नंबर होता है, तो जो डिफरेंशियल वोल्टेज है आपकी बार वो नेगेटिव हो जाएगी, जिसके साथ आपका आउटपुट जो स्किमेट ट्रिगर का जो आउटपुट है वो आपकी बार नेगेटिव वी सैचुरेटेड आउटपुट हो जाएगा। इस टाइप से स्किमेट ट्रिगर के आउटपुट पे हमेशा स्क्वायर वेव्स बनेंगी, जिनमें उनका जो हाई मैग्नीट्यूड है वो पॉजिटिव वी सैचुरेटेड होगा और लो मैग्नीट्यूड आपका नेगेटिव वी सैचुरेटेड होगा। तो इस टाइप के वेवफॉर्म्स आपको स्किमेट ट्रिगर के बाहर आपको मिल जाएंगे। ये आपका इस टाइप से बनेगा, इस टाइप से लगातार आपको स्क्वायर वेव्स आउटपुट पे मिल जाएंगी, ठीक है भाई। तो स्क्वायर वेव्स तो हमें मिल चुकी हैं, अब हमें क्या चाहिए, ट्रायंगुलर वेव्स, ठीक है। और ये किसका ग्राफ है, वी जीरो वन का ग्राफ है, यानी यहाँ पे इस टाइप की वेवफॉर्म्स आपको मिल जाएंगी। अब ये जो वी जीरो वन है ये इंटीग्रेटर के लिए क्या करेगा, इनपुट सिग्नल का काम करेगा, और इंटीग्रेटर का जो आउटपुट है उसका क्या एक्सप्रेशन होता है, minus one upon R C integration V in into D T. तो इंटीग्रेटर का जो आउटपुट है उसका एक्सप्रेशन भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। वी जीरो क्या बनेगा, that is minus one upon R C integration input voltage वो कितना है, V zero one into D T.
वी जीरो वन क्या है आपका, अगर आपका पॉजिटिव वी सैचुरेटेड है तो इस नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, राइट, तो नेगेटिव वैल्यूज आएगी। और अगर वो आपका माइनस वी सैचुरेटेड है तो माइनस के साथ माइनस साइन आपका प्लस हो जाएगा, दैट इज़ आपका जो आउटपुट वोल्टेज है वो पॉजिटिव, पॉजिटिव वैल्यूज़ के साथ होगा, राइट। इस तरीके से आप ये कह सकते हो इस फार्मूले के बेसिस पे कि जो आपका यहाँ एक साफ सुथरा वेवफॉर्म बना ही लेता हूँ मैं ताकि आपको भी समझ आ जाए। ये जो square वेव है, ये square वेव दोस्तों स्किमिट ट्रिगर की आउटपुट है। ये जीरो, ये आपका पॉजिटिव वी सेट और यहाँ पे आपका नेगेटिव वी सेट। अब क्या होगा, अगर V zero one positive V sat है तो आउटपुट इंटीग्रेटर की क्या होगी, नेगेटिव साइन के साथ होगी, यानी अब आपकी आउटपुट कम होती जाएगी। और मान लीजिए मैक्सिमम जो वोल्टेज है इंटीग्रेटर, अ, जो ट्रायंगुलर सिग्नल है उसकी मैक्सिमम वोल्टेज वी एम है और मिनिमम वोल्टेज मान लीजिए माइनस वी एम है। नेक्स्ट वीडियो में भी बताऊंगा कि ये एग्जैक्टली वी सैचुरेटेड क्यों नहीं होती है, because of this R three and R two resistance, कुछ ना कुछ आपका ड्रॉप रहता है। तो अगर ये पॉजिटिव वी सैचुरेटेड है यानी इस टाइम, इस टाइम तक, तो आपकी आउटपुट वोल्टेज ट्रायंगुलर की नेगेटिव साइन के साथ आएगी, यानी आपको इस टाइप से कर्व दिखाई देंगी यहाँ पे ये। और अगर आपकी स्किमेट ट्रिगर की आउटपुट वोल्टेज नेगेटिव है माइनस वी सेट, तो क्या होगा, माइनस से minus sign cancel, that is positive, तो अब वो आपका यहाँ तक इस टाइप से वेवफॉर्म देगा, यानी आउटपुट पे आपका 180 का फेज जरूर रहता है। फिर अगर ये अगेन पॉजिटिव वी सैचुरेटेड है तो उसके लिए आउटपुट क्या होगी, इस टाइप की रैंप जनरेट होगी, और फिर से ये नेगेटिव होगा तो इस टाइप से आपकी वेवफॉर्म जनरेट हो जाएंगी। तो यहाँ से बिल्कुल क्लियर है कि जो square वेव्स हैं वो तो हैं आपकी वी जीरो वन, और जो आपकी ट्रायंगुलर वेव्स हैं वो हैं आपकी overall output voltage of the triangular wave generator, that is this point. तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एक्सप्लेन किया है। नेक्स्ट वीडियो में ट्रायंगुलर वेव जनरेटर्स का जो डेरिवेशन है, जिसकी हेल्प से हम इन, अ, ट्रायंगुलर पल्स की जो आपकी फ्रीक्वेंसी या टाइम पीरियड्स है उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो this is the end of the video. Thank you so much for watching this video.